नमस्कार मित्रों, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो तुला राशि वालों, आने वाले अगले सत्रह दिनों में किस्मत का तोता चुनेगा आपका भाग्य। हो जाइए सावधान, दिल पर हाथ रखकर यह वीडियो देखना, आज आपका बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। आपको समझ आने वाला है कि आप जिन्हें सही समझ रहे थे वास्तव में गलत वे हैं, और आप जिन्हें गलत समझ रहे थे वो ही आपके लिए मसीहा है। आज की यह वीडियो ग्रह गोचर पर आधारित है और आने वाले सत्रह दिनों की सटीक भविष्यवाणी भी करने वाली है। तो दिल थाम कर बैठिए, बिल्कुल भी देर मत लगाइए। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और माता रानी के सभी सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी, ओम नमः शिवाय जरूर लिखे। आपके सारे बिगड़े काम माता के आशीर्वाद से जरूर संपन्न होंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हम आपको कुछ गलतियां बताने वाले हैं। ये गलतियां आपको जाने अनजाने में भूल से भी नहीं करनी है। यूँ समझ लीजिए आपकी बर्बादी की, आपके असफलता की वजह है केवल और केवल ये गलतियां। यही गलतियां आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही। सबसे पहली गलती है दोस्तों, अपने माता-पिता की इज्जत नहीं करना। आज के ज़माने के जो मॉडर्न बच्चे हैं वो अपने माता-पिता को कुछ समझते ही नहीं हैं। वे भूल जाते हैं कि जैसा हम बोएंगे वैसा ही हम काटेंगे। अगर आज आप अपने माता-पिता की सेवा नहीं करते, उन्हें घर से बाहर निकाल देते हैं, तो आगे आने वाले समय में आपके साथ भी वैसा ही आपके बच्चे करेंगे। साथ ही में बहुत सारे लोग पशुओं पर बहुत अत्याचार करने लगे हैं। वे उन्हें खेलने की वस्तु समझते हैं। भगवान ने हमें उनकी जिम्मेदारी दी है, चूँकि वो बोल नहीं सकते, चूँकि वो अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर सकते। ऐसे में आपको उनका ध्यान रखना है, खाने पीने की चीज़ें मुहैया करानी है, न कि उन पर अत्याचार करने हैं। ये गलतियाँ जीवन में बहुत बड़े पाप का भागीदार आपको बनाती है। भूल से भी मत कीजिएगा, वरना ज़िंदगी में बहुत पछताएंगे। दूसरे नंबर की आपकी गलती है महिलाओं का सम्मान नहीं करना, या यूँ समझ लीजिए अपने घर की बहू बेटियों को छोड़ दूसरे की घर की बहू बेटियों को अभद्रतापूर्वक देखना या उनके साथ गलत व्यवहार करना। दोस्तों, यूँ मत समझिएगा कि आपके घर की जो महिला है उसमें ही देवी का स्वरूप है। घर के बाहर मौजूद सभी महिलाओं में माता लक्ष्मी का स्वरूप है और हमें सभी के प्रति समान निगाहें रखनी है, सभी को समान समझना है, तभी माता का आशीर्वाद हमें मिल पाएगा। तो ये गलतियां आपको अपने जीवन में नहीं करनी है। उम्मीद करते हैं आप इनका आगे से ध्यान रखेंगे।
आने वाले अगले सत्रह दिनों में किस्मत का तोता चुनेगा आपका भाग्य। अब क्या होगा, दिल पर हाथ रखकर आगे वीडियो को देखते रहिए। संतान ने यदि सरकारी नौकरी के लिए आवेदन दिया था, फॉर्म भरा था, तैयारी की थी, तो उसमें उन्हें सफलता मिलने वाली है। यही संकेत उनकी कुंडली दिखा रही है। बिजनेस अगर आप करते हैं तो अनुभवी व्यक्ति से सलाह आप जरूर लीजिएगा। ऐसा हो है कि उनके आशीर्वाद से आपको बहुत अच्छा कुछ सीखने को मिले या बहुत कुछ अच्छा जानने को मिले। यदि आपने ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति को धन उधार दिया था तो वो अब आपको वापस मिलने वाला है। इससे बढ़िया बात और क्या हो सकती है कि उधार दिया धन वापस मिलेगा, वो भी ससुराल पक्ष की ओर से। ये तो सोने पे सुहागा होने के समान है। नवविवाहित जातकों के बीच कोई वाद विवाद खड़ा हो सकता है जिसे परिवार के सदस्यों द्वारा निपटाया जाएगा। कठिनाइयों से भरे इस सत्रह दिनों में आपके लिए कई मौके भी किस्मत देने वाली है। यदि आप कोई योजना को लॉन्च करेंगे तो भाग्य आपका साथ देगा। बस धैर्य रखिएगा, मेहनत में कोई कमी मत छोड़िएगा, फिर किस्मत का तोता आपकी ज़िंदगी को भी पटरी पर ले आएगा। अपनी दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए आप कुछ व्यय करने वाले हैं। गुरुजी का एक अनमोल विचार हम आपको बताना चाहते हैं, जरा कान लगाकर सुनिएगा। दोस्तों, हम पानी को कितना भी ज़्यादा गर्म क्यों न कर ले, एक निश्चित समय के बाद वो अपने मूल स्वभाव में आकर पुनः ठंडा हो ही जाता है। उसी प्रकार से हम कितना भी गुस्सा क्यों न कर ले, हम तेज कितने भी गर्म क्यों न हो जाए, हम एक निश्चित समय के बाद पुनः शांत हो ही जाते हैं। परंतु इस गुस्से के बीच हम किसी को कुछ ऐसा बोल बैठते हैं, कुछ ऐसा कर बैठते हैं, कुछ ऐसा निर्णय ले बैठते हैं जो हमारी पूरी ज़िंदगी के लिए हमें शर्मसार कर देता है। तो खुद को उस माचिस की तीली की तरह मत बनाओ जो थोड़े से घर्षण से सुलग जाती है। खुद को बनाना ही है तो उस शांत सरोवर की तरह बनाओ जिसमें कोई अंगारा भी फेंके तो वो भी बुझ जाता है। समझदार को इशारा काफ़ी है। बात पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखे राधे राधे, जय हो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। आने वाले अगले सत्रह दिनों में आपको कुछ सावधानियां भी बरतना बेहद ही ज़रूरी है, जरा ध्यान दीजिएगा।
आँखों से संबंधित कोई समस्या है तो डॉक्टरी सलाह लेना बड़ा ज़रूरी है। अपनी संतान को विदेश से शिक्षा ग्रहण करने के लिए आप भेज सकते हैं। जो लोग प्रेम जीवन जी रहे हैं वे अपने साथी को परिवार के सदस्यों से मिलवा सकते हैं। यदि माताजी से कोई विवाद हो तो उसे बढ़ाना नहीं है, नहीं तो आपकी कोई बात उन्हें बुरी लग सकती है। और हम आपको बता चुके हैं, माता-पिता का सम्मान हर क्षेत्र में करना है। अगर वे गलत भी है तो अपनी बात प्रेम से उन्हें समझाइए। चिल्लाना, डांटना, ये सब बड़ों के प्रति व्यवहार अच्छे नहीं लगते। आपको काम से संबंधित यात्रा पर जाना पड़ सकता है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति आपको निवेश करने के लिए भड़का रहा है, ज़बरदस्ती सलाह दे रहा है नहीं मांगने पर भी, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सचेत हो जाना है। उसके कहने में आकर अगर निवेश कर दिया तो वो पैसा डूब भी सकता है। व्यापार कर रहे लोगों को लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे, जिन्हें पाकर वे लोग अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में सफल रहेंगे। अपना कुछ धन दान पुण्य के कामों में जरूर लगाइएगा। अगर आप सौ रुपये कमाते हैं तो दो रुपये दान कीजिए, परंतु दान कीजिए, क्योंकि दान से ही हम हमारे धन को धर्म से जोड़ सकते हैं। हम इस दुनिया में से कुछ भी हमारे साथ लेकर नहीं जा सकते, केवल हमारा किया गया दान ही हमारे साथ जाता है। मरने के बाद कोई हमारे लिए कितना भी दान कर रहा वो मायने नहीं रखता। जीते जी हमने कितना दान किया वो बड़ा मायने रखता है। तो किस्मत का तो यही फरमान लगा रहा है कि आपको जीते जी जितना हो सके उतना अच्छे कामों में दान करना है। फिर देखिए आपको बहुत अच्छा भविष्य अपने हाथों से मिलेगा। परिवार के किसी सदस्य के विवाह संबंधित फैसले को आप ले सकते हैं, जिससे वरिष्ठ सदस्यों से सलाह मशवरा करके आप बड़ा अच्छा निर्णय ले पाएंगे। आपके परिवार में किसी पूजा पाठ आदि धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन हो सकता है, जिनमें परिजनों का आना जाना लगा रहेगा। इसी के साथ में यदि किसी शारीरिक समस्या से आप परेशान हैं तो आपको ध्यान रखना है खुद का, और ससुराल पक्ष के व्यक्तियों से जब बातचीत कर रहे हैं तो अपने मन की बातों को साझा नहीं करना है, वरना वे लोग उसका गलत फ़ायदा उठा सकते हैं। जो लोग अपने धन का कहीं निवेश करने की योजना बना रहे हैं उन्हें अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा जरूर कर लेना चाहिए। अब समय आ चुका है उपायों के बारे में बात करने का। सरल और साधारण से उपाय हम आपको बताएंगे जो आपकी बिगड़ी बनाकर रख देंगे। सबसे पहला उपाय बताने जा रहे हैं, जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों। शनिवार के दिन आपको क्या करना है, एक पात्र में तेल लेना है।
उस तेल को आपको शनिवार के दिन नहीं खरीदना है, शनिवार के दिन तेल नहीं खरीदा जाता, और ख़रीदना भी है तो दान करने के लिए ख़रीदे, घर पर ना लाएं। अगर ये उपाय करना है तो तेल पहले से मौजूद रखें या एक दिन पहले खरीद लेवे। उस पात्र में आपको तेल लेकर के अपना चेहरा देखना है उसमें, और बाद में उसे योग्य व्यक्ति या मंदिर में दान कर देना है। इसे छाया दान कहा जाता है, जिसका शास्त्रों में बहुत गजब महत्व है। दूसरा उपाय रविवार के लिए है कि रविवार के दिन शाम को सात बजे आपको अपने घर के ईशान कोण में देसी घी का दीपक जलाना है। हो सके तो मुख्य दरवाजे के दोनों ओर लेफ्ट और राइट साइड बाहर की ओर भी आप शुद्ध देसी घी के दो दीपक जलाएं। इससे माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको जरूर प्राप्त होगा और उनकी कृपा दृष्टि से आपके घर परिवार में हमेशा सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य, धन, वैभव, यश बना रहेगा। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में हमने बात करी कि आने वाले अगले सत्रह दिनों में किस्मत का तोता आपका भाग्य चुनने वाला है और यह वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेवे। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।